अगर आप भी Facebook, Instagram पे शादी का पोस्ट देखकर परेशान हो गए हैं तो चिंता मत कीजिए, हम भी उनमें से एक ही हैं। वैसे तो ब्राइड लोगों के लहंगा को देखकर मेरा भी मन शादी का किया, लेकिन मेरी बात ही छोड़िए। नमस्कार, मैं हूं हर्षिता सिंह और आप मेरे साथ जनता जंक्शन देख रहे हैं। इस शादी के सीजन में हम आपके पास एक ऐसी खबर लेकर आए हैं जिसे सुनकर आप भी थोड़े से अचंभित होंगे। एक ऐसी दुल्हन है जिसके लिए मैं सात समंदर पार तेरे पीछे पीछे आ गई, यह गाना बिल्कुल अभिप्राय होगा। दुल्हन का नाम मेरी है। दुल्हन जो है वो सात समंदर पार करके भारत के बेगूसराय के एक युवक से शादी करने आती है और ये जो युवक है इनका नाम राकेश है। राकेश पहले टूरिस्ट का काम करते थे दिल्ली में। राकेश का पूरा परिवार कोलकाता में रहता था। कोलकाता से ही राकेश दिल्ली टूरिस्ट का काम करने निकले थे। जब वो टूरिस्ट का काम कर रहे थे तो उन्हें मेरी नामक एक लड़की पसंद आ गई। ये लड़की फ्रांस की थी। फिर मेरी ने राकेश को भी उनके साथ फ्रांस बुला लिया। ये दोनों मिलकर फ्रांस में कपड़ा का व्यवसाय करने लगे। हालांकि इन दोनों में नज़दीकी इतनी आ गई कि ये दोनों ने वहीं पर शादी भी रचा लिया। लेकिन मेरी का प्रेम भारत से ऐसा था कि मेरी ने राकेश को कहा कि उसे बिहार जाकर शादी करनी है। फिर वो दोनों सात समंदर पार आकर बिहार के बेगूसराय में शादी रचाए। यह शादी भगवानपुर प्रखंड के कटहरिया गांव में थी। इस शादी में लोग दूर दूर से इस शादी को देखने आए थे। आखिर विदेशी दुल्हनिया थी, लोग शादी को देखने क्यों ना आते। आसपास के गांव के लोगों ने शादी में जमकर भीड़ लगा दी। मेरी के माता पिता भी फ्रांस से उड़कर सिर्फ और सिर्फ मेरी का विवाह देखने आए थे। बेगूसराय से फिर आ, कल ही वो वापस फ्रांस चले गए। इस शादी की तस्वीर पूरे सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। विदेशी बहू को देखने के लिए लोग दूर दूर से आए थे। इस शादी की तस्वीर न सिर्फ बेगूसराय में बल्कि पूरे बिहार में चर्चे में है। ऐसी खबर हम आप तक लाते रहेंगे। ये खबर थोड़ी सी अटपटी थी इसलिए हमने आपको बताया। अब मैं हर्षिता सिंह, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। कैमरे के पीछे ओम प्रकाश खड़े थे। अगर आपको ये खबर पसंद आई हो तो जनता जंक्शन के इस खबर को शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।